राजिस्थान जैसलमेर के इन स्थानों की यात्रा कर खूपसूरत जगेह का आनंद उठाएं वैसे आप सभी को राजिस्थान की खूपसूरती के बारे पता ही होगा यहां का सबसे खूपसूरत स्थान जैसलमेर है यदि आप तनाव से मुक्त होने के लिए छुटियों में घूमने का प्रोग्राम बना रहे है तो इस एतिहासिक स्थान जैसलमेर के बारे में सोच सकते है यहां उंट की सवारी करने से आपका मन प्रसंता से प्रफुलित हो जाएगा एक बड़ा बाग इसका मतलब है विशाल गार्डन और स्मारक जगह जो महारावल जैत सिंग के शाही परिवार के रईसों के बनाया गया है दो जैसलमेर का किला यह किला जैसलमेर की शान के रूप में माना जाता है और यह शहर के बीचों बीच में स्थित है इसे सोनार किला या स्वर्ण किले के रूप में भी जाना जाता है क्यूंकि यह पीले बलुआ पत्थर का किला सूर्यास्त के समय सोने की तरह चमकता है इसे 1156 में एक फाटी राजपूत शासक जैसल द्वारा त्रिकुरा पहाडी के शीर्ष पर निर्मित किया गया था 3. रेत के टीले सम के टीले राजिस्थान राज्ये के जैसल मेर के पश्चिम में 42 किलोमीटर दूर स्थित रेत के टीले स्थित है यह थार मरुस्थल के विशाल रेतीले टीलों का क्षेतर है संब में जैसल मेर से 45 किलोमीटर दूर संब की तरह ही सुहडी गाउं के निकट स्थित विशाल रेत के टीले भी परियटकों के आकर्शन का केंद्र हैं यहां का सूर्यास्थ दर्शन तथा उंप सफारी परियटकों का मन मोह लेते हैं चार गदसी सर जील गदसी सर जील एक कृत्रिम पानी का जलाशय है जिसे 14. सदी के दौरान राजा महरवाल गदसी द्वारा निर्मित किया गया था यह वर्शा के पानी की जील है जो उसवधी के दौरान पानी का प्रधान स्रोत थी जील के किनारे पर कई छोटे मंदर स्थित हैं पर्यटक चील पर कई प्रवासी पक्षियों को देख सकते हैं और शाम के समय नौका विहार का आनंद ले सकते हैं पांच पठों की हवेली जैसलमेर के धनी व्यापारियों ने यहां अपनी महलनुमा हवेलियां बनवाई थी इन हवेलियों की दिवारों, खिर्कियों, छज्जों में इतनी बारिक जालियों, नकाशी और बेलबूटों का महीन और सुन्दर काम किया गया है कि आँखें चौक जाती हैं यह हवेलियां लगभग 300 साल पुरानी हैं, इन्हें आज भी परियटकों के लिए संभाल के रखा गया है इन हवेलियों में सबसे विशालव भव्य हवेलियों में से एक है पठों की हवेली 1805 में बनी यह हवेली साथ छोटी हवेलियों का समूह है, एव यहां की सभी हवेलियों में सबसे प्राचीन है सरकार द्वारा संरक्षित यह हवेली उस समय की शानो शोकत भरी जीवन शैली की मिसाल है 6. जैन मंदिर राजिस्थान में अरावली परवत की घाटियों के मध्य चारों और जिंगलों से गिरे रनकपुर में भगवान रिशब देव का चतुरमुखी जैन मंदिर है जिंगलों से गिरे हुने के कारण इस मंदिर की भव्यता देखते ही बनती है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट्स करना न भूले और हाँ सब्सक्राइब जरूर करे